I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Guys आप लोग को तो पता होगा arowana को वाटर मंकी कहते हैं, पर arowana खुद से जंप करता है ठीक, पर कुछ रीजंस भी होते हैं जिसके कारण जंप करता है। देखिए हम लोग arowana का खुद से अगर उसका मूड हो जंप करने का तो करेगा, वो हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं लीड देके, पर हम लोग का गलती से अगर जंप कर गया तो क्या होगा, उस वो टाइम पे तो हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। तो हम लोग को कुछ ऐसा प्रिवेंशन लेना होगा जिसके कारण हम लोग का कोई ऐसा गलती ना हो जिसके कारण arowana जंप कर जाए। सो गाइस ऐसा ही आज टॉप फाइव रीज़न बताऊंगा इस वीडियो में। ये रीज़न जो है पूरा हम लोग का दोष है जिसके कारण arowana जंप करता है। सो गाइस आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होता सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो बेसिकली हम लोग का पहला रीज़न जो है वो है tank साइज़। अब देखिए tank साइज़ मैटर करता है। आप लोग अगर एक छोटा tank देंगे ना बड़ा एक arowana के लिए, वो एकदम हंड्रेड परसेंट जंप करेगा, क्योंकि गाइस बहुत ही स्ट्रेस में आ जाए और स्ट्रेस में आने के कारण वो क्या करेगा बेसिकली, और कोई रास्ता तो उसको मिलेगा नहीं, वो जंप आउट कर जाएगा। इसीलिए आपको tank साइज़ अगर arowana रख रहे हैं तो minimum of four to five feet tank आपको देना ही होगा, कैसे भी हो जाए देना होगा। बहुत कोई शुरू करता है टू फीट tank से, इवन मैं भी टू फीट tank से ही शुरू किया था, पर क्या है आपको धीरे धीरे अपग्रेड करना होगा। आप टू फीट ही लाइफ टाइम के लिए नहीं रख सकते। जब वो लगभग दस से ग्यारह इंच हो जाएगा तो आपको मिनिमम ऑफ थ्री फीट देना होगा, उसके बाद फोर, उसके बाद फाइव, ऐसे करके अपग्रेड करना होगा। तो क्या होगा, arowana आपका जंप नहीं करेगा। सेकंड जो रीज़न है वो है पूरा tank में जो है पूरा भर्ती करके वाटर दे देना। ये बहुत कोई गलती करते हैं भाई, देखने में सुंदर लगता है, पूरा भर्ती करके दे देता हूँ। ये क्या होता है, ये arowana का एक पाथ मिल जाता है कि वो इजीली जंप आउट कर जाए, क्योंकि भाई पूरा तो भर्ती है। सो गाइस आप लोग का tank अगर मिनिमम मैं पकड़ लूँ three into one point five into one point five है, तो आपको बेसिकली आठ से नौ इंच वाटर नीचे रखना है ऊपर से मेजरमेंट करके। तो गाइस आपका arowana जो है जंप आउट नहीं करेगा। Full water not only for arowana, कभी कोई भी फिशेस के लिए आपको फुल वाटर नहीं रखना होगा। देखिए कभी कभार जो है आ, वो लोग क्या होता है ना, बाहर मतलब ऊपर में जाकर ऑक्सीजन लेता है, इसलिए पूरा वाटर आप लोग को कभी रखना नहीं होगा। नंबर थ्री में जो है वो है फूड। अब फूड कैसे मैटर करता है, देखिए फूड आप लोग सपोज ऊपर में कुछ पकड़े तो क्या करता है, arowana जंप करता है। ये हुआ arowana जंपिंग, पर उस टाइम आप लोग रहते हैं इसलिए कुछ नहीं होता। मैं एक पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मेरा एक दोस्त था, उसने एक silver arowana रखा था। तो बेसिकली क्या हुआ, रात में जब वो सोआ था उसका सीसीटीवी लगाया हुआ था उस tank का घर में, तो ऊपर में जो है arowana को एक कॉकरोच दिख गया, मतलब वॉल पे है एक कॉकरोच था मीडियम साइज का। तो क्या हुआ, वो सोचा उसका फूड है, बस जंप आउट करके उसे खाने के नीचे गिर के मर गया। ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, इसीलिए फूड भी मैटर करते हैं, इसीलिए आपको अच्छा लीड देना होगा। इसका तो कुछ कर नहीं सकता भाई, कॉकरोच उसके बाद लिजर्ड कभी मतलब कब आ जाएगा आप लोग को पता भी नहीं चलेगा, इसलिए आपको लीड देके एक अच्छा सा रखना होगा, पर ग्लास लीड यूज़ कीजिए, प्लास्टिक नहीं।
नंबर फोर में जो है वो है ज़्यादा डिस्टर्बेंस के लिए। डिस्टर्बेंस मतलब चलो नया नया arowana खरीदा हो, अब हम लोग रोज़ ही देखेंगे उसको, हर टाइम देखने जाएंगे, तो मीन मतलब हम लोग कुछ भी काम करते हैं arowana को देखते हैं, या फिर अचानक उस घर में जाकर लाइट जला देते हैं, हमको arowana देखना है, नया नया लाया, कितना ग्रोथ हो रहा है, चलिए थोड़ा फ्लैश मार के देखता हूँ, थोड़ा वीडियो करता हूँ, इसको सेंड करता हूँ, उसको सेंड करता हूँ। ऐसे क्या होता है, arowana फुल्ली स्ट्रेस में आ जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है और वो क्या है अचानक जंप आउट कर जाता है। स्पेशली मैं एक केस बोला, अगर पूरा अंधेरा घर है, आप लोग विदाउट एनी मतलब थोड़ा साउंड किए बिना ही आप लोग लाइट जला दिए तो क्या होगा, स्ट्रेस में आके पूरा जंप आउट कर जाएगा। तो आपको क्या करना है, थोड़ा उसका tank में ऐसे धक्का मार देना हल्का से, उसके बाद लाइट जलाइए, अचानक डिस्टर्ब ना कीजिए। एंड एट लास्ट नंबर फाइव में जो पॉइंट है वो है वाटर कंडीशन। वाटर कंडीशन कैसे, वाटर अगर वाटर पैरामीटर्स लो है, मतलब वाटर पूरा गंदा हो गया है, आप लोग क्लीन ही नहीं करते, इसलिए मैं बोलता हूँ वीक में थर्टी परसेंट कोई भी फिश के लिए वाटर चेंज कीजिए। अगर नहीं कर रहे तो आपका arowana का चांस रहेगा जंप आउट कर जाए, क्योंकि उस वाटर में उसे रहना ही नहीं है। और एक जो है कि सपोज समर आ गया, समर सीजन चल रहा है अभी, अभी जो है अगर वाटर का टेम्परेचर पूरा मतलब बहुत ही हाई हो जाए और आप लोग वाटर चेंज भी ना करें, उसके ऊपर हीटर भी कोई कोई ऐसा करता है कि चला देता है, तो गाइस इस केस में arowana आपका जंप करेगा, क्योंकि वाटर इस टाइम पे ऐसे ही हीट रहता है। उसके बाद आप लोग वाटर नया पोर भी नहीं करें, उसके बाद हीटर चला दिए तो arowana एकदम पक्का जंप करेगा ही। सो गाइस ये जो टॉप फाइव लिस्ट है, इसे अगर आप लोग ठीक से प्रिवेंट कर सकते हैं, इसका अगर कोई सोल्यूशन निकल सकते हैं, तो नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट चांस रहेगा आपका arowana जंप नहीं करेगा। बाकी टेन परसेंट क्या, टेन परसेंट भाई उसका मर्जी है। अब देखिए ये पांच रीज़न से भी बाहर आके वो खुद जंप कर जाता है कोई रीज़न के लिए, उसका पर्सनल रीज़न के लिए, वाटर मंकी तो ऐसे ही कहलाया नहीं जाता। पर गाइस ये जो रीज़न है ये मतलब ऑल टाइप ऑफ फिशेस के लिए बोल सकते हैं। देखिए फूड के लिए आ, सब फिश जंप नहीं करता है, arowana करता है। तो ये सब आपको ध्यान आराम रखना ही होगा। डिस्टर्ब वाला चीज़ बहुत कोई करता है, मतलब लाइट जला देता है अचानक आके, तो क्या होता है फिश लोग स्ट्रेस में आ जाते हैं। इसलिए कोई कोई फिश सपोज मतलब एकदम छुप के बैठ जाता है, पर arowana छुप के तो बैठने वाला फिश नहीं है, वो क्या करेगा जंप कर जाएगा। यही है बेसिकली रीजंस। तो आप लोग अगर इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, I am damn sure ninety percent chance रहेगा आपका चार वन है जंप नहीं करेगा। सो गाइस ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, लाइक के बिना कहीं मत जाना। और ऐसा वीडियोस इन फ्यूचर रेगुलरली देखना चाहते हैं तो क्या करना होगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना होगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा वीडियो अपलोड करते करते नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए। और गाइस एक और एक स्पेशल वीडियो आने वाला है, शायद कल ही आ जाएगा या फिर परसों। सो गाइस उसके लिए सब्सक्राइब करके रखिए। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.